तो हे दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Shahbaz Edit'x। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कुछ इस टाइप का Photo editing करना जो कि बिल्कुल रियलिस्टिक एंड एचडी क्वालिटी में होगा। इसमें यूज़ किया गया बैकग्राउंड एंड छोटा छोटा जो भी पीएनजी है सारा का लिंक वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से उससे सिंपली डाउनलोड कर लेना। ठीक है, डाउनलोड करने के बाद क्या करना है आपको, इस वाले बैकग्राउंड को सिंपली आपको अपने picsart application में ओपन कर लेना, मोबाइल के अंदर picsart application open कर लेना एंड उसमें इस वाले बैकग्राउंड को ओपन कर लेना। जस्ट ओपन कर लेने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है एंड एक ऐड फोटो का ऑप्शन मिलेगा आपको, सिंपली ऐड फोटो पर क्लिक करके आपको अपना मॉडल ऐड कर लेना। ये जो मॉडल है इसको सिंपली आपको ऐड कर लेना है, जो भी फोटो आपका। इसमें का जो क्या है बैकग्राउंड पहले से इरेज करके रखा हो। अगर आपको जानना है किस तरह से एचडी क्वालिटी में इरेज करते हैं बैकग्राउंड, तो उसका भी, उस वीडियो का भी लिंक वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से उसे वॉच कर लेना। ठीक है, यहाँ पे एक चीज़ है, फोटो रूम का जो वाटर मार्क आ रहा है इसको हम हटाएंगे, इरेजर पे क्लिक करेंगे एंड इरेजर पे क्लिक करके हार्डनेस इंक्रीज कर देंगे फुल एंड उसके बाद इसे इरेज कर देंगे यहाँ से। उसका डन पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद प्लस पे क्लिक करके ऐड फोटो पे क्लिक करके हम शेडो वाला जो पीएनजी है एक उसको ऐड कर लेंगे। सो सिंपली शेडो वाले पीएनजी को ऐड कर लेंगे एंड ऐड करने के बाद इसे नीचे अपने यहाँ पे इस तरह से आपको सेट कर लेना अच्छे से। इस, इसको सेट करने से क्या हुआ कि आपका जो फोटो है ज़मीन से अटैच हो जाएगा, जो कि बिल्कुल रियल रियलिस्टिक लगेगा। इसको मूव डाउन कर लेना अपना लेयर पर क्लिक करके, इससे ये अच्छे से एडजस्ट होगा। ठीक है, तो इस तरह से कर लेना एंड अपने पैर के पास भी रख लेना, एक डुप्लीकेट क्रिएट कर लेना। यहाँ से डुप्लीकेट का ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, लेयर पर क्लिक करना है एंड डुप्लीकेट का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपली डुप्लीकेट पे क्रिएट कर टिपना एंड उसके बाद आप अपने पैर के पास इस तरह से रख लेना। इसे मूव डाउन करके देख लेते हैं, इसको ऊपर ही रखना, मूव डाउन करने से कुछ नहीं सेट हो रहा है। ठीक है, सो मूव अप कर लेते हैं, इसको मूव अप कर लेते हैं एंड इस तरह से आपको सिंपली इसे सेट कर लेना। एंड सेट करने के बाद एक और पीएनजी इसका डुप्लीकेट क्रिएट कर लेना, एक और डुप्लीकेट क्रिएट करके एंड जो स्कूटी का स्टैंड है वहाँ पे आपको सेट करना है। ठीक है, सो यहाँ पे इसको पहले सेट कर लो एंड डुप्लीकेट क्रिएट करके यहाँ पे इस तरह से अपने स्कूटी के स्टैंड के पास अच्छे से छो-, थोड़ा छोटा कर लेना। ठीक है, एंड उसके बाद इस तरह से आप सेट कर लेना। सो ये सेट हो जाने के बाद आपको सिंपली डन पे क्लिक करना है एंड यहाँ से जो हमारा picsart का काम है सो कंप्लीट हो चुका है पूरा picsart का काम। तो सिंपली इस फोटो को हम सेव वाले बटन पे क्लिक करके सेव कर लेंगे एंड फोटो सेव हो जाने के बाद इस फोटो को हम थोड़ा अपने Lightroom एप्लीकेशन में लेकर चलेंगे इसकी क्लियरिटी एंड कलर करेक्शन करने के लिए। सो सिंपली इस फोटो को हम सेंड करेंगे अपने Lightroom एप्लीकेशन में।
एंड सेंड करने के बाद थोड़ा देर वेट करना, ये एडिंग लिख देगा, ऐड हो जाएगा आपका। उसके बाद सिंपली आपको लाइटरूम एप्लीकेशन ओपन करना है एंड ऑल फोटो पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपका फ़ोटो शो हो जाएगा, नहीं है तो प्लस पे क्लिक करना है यहाँ पे एंड यहाँ पे अपना फ़ोटो अगेन ऐड कर लेना, ठीक है। उसके बाद ऐड आ जाएगा आपका फ़ोटो। सिंपली आपको अपने फ़ोटो को ओपन करना है एंड राइट साइड में काफ़ी सारा यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही ओपन करते हैं राइट साइड में काफ़ी सारा ऑप्शन मिल जाएगा आपको। सिंपली उस पर वाला ऑप्शन कलर पे इस पर क्लिक करना है एंड इसका एक्सपोजर हल्का इंक्रीज़ करना है एंड कंट्रास्ट को हल्का इंक्रीज़ करना है। एंड उसके बाद आपको सेकेंड वाला ऑप्शन कलर पे जाना है, टेम्परेचर हल्का इंक्रीज़ कर लेना, ठीक है। सेचुरेशन एंड वाइब्रेंस को हल्का हल्का इंक्रीज़ कर लेना आप अपने हिसाब से। अपना फ़ोटो किस तरह का है, किस तरह का कलर आपके फ़ोटो में ज़्यादा है, उस हिसाब से आप एडजस्ट कर लेना। बेसिकली इसी बेसिक पे एडजस्ट होता है। यहाँ पे हम ऑरेंज वाला सेलेक्ट करेंगे मिक्स में जाकर कलर एंड ये आपके फेस को वाइट करेगा। उसके लिए लुमिनेंस इंक्रीज़ करना है एंड इसका सिचुएशन जैसे कम करोगे ये आपका फेस वाइट हो जाएगा, ठीक है। एंड सेकेंड जो हमारे फ़ोटो में कलर है वो येलो है, तो सिंपली येलो सेलेक्ट करके हम इसको एडजस्ट कर लेंगे, अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे। एंड एक और कलर है हमारे फ़ोटो में जो है ब्लैक एंड वाइट, तो black and black and white के लिए ये कलर बेसिकली काम करता है। तो इस वाले को सिलेक्ट करना है एंड लुमिनेंस कम करना है, सेचुरेशन इंक्रीज कर देना एंड you को भी कम कर देना, ठीक है। इससे आपके कपड़ा पे जो ये आ जाए, लाइटिंग आ जाएगा, ठीक है। ये दोनों कलर उस पर काम करता है। ये देख लो आपके कपड़ा पे जो लाइटिंग आ चुका है। तो सिंपली इस दोनों से, ये दोनों कलर से आप अपना कपड़े कपड़े को एडजस्ट कर लेना। एंड उसके बाद क्या करना है, आपको डन पे क्लिक करना है। इसको एडजस्ट कर लेते पहले एंड उसका डन पे क्लिक करना है। एंड नेक्स्ट वाला ऑप्शन पे चलते हैं एंड यहाँ पर क्लियरिटी हल्का इंक्रीज कर लेना एंड हल्का विग्नेट हल्का सा कम करना, इससे एक स्पेशल टाइप का इफेक्ट आ जाएगा। उसके बाद हल्का हाईलाइट को भी इंक्रीज कर देना एंड नेक्स्ट वाला ऑप्शन में जाना, यहाँ से बस यहाँ से फ़ोटो आप कुछ नहीं करना आपको, ठीक है। सिंपली यहाँ से फ़ोटो का काम कंप्लीट हो चुका है, देख लो पहले and before and after. Simply इस फोटो को आप सेव कर लेना, कंप्लीट हो चुका है फ़ोटो। अब अपने फ़ोटो को कहीं भी शेयर करो अपने सोशल मीडिया पे, ठीक है। उसके बाद क्या है कि आप ये देख लेते हैं हम अपना कंप्लीट फ़ोटो, ये रहा हमारा कंप्लीटेड फ़ोटो। सो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर नहीं किया हो तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक।